जो यहाँ पे रह रहे हैं सभी को आज तक माननीय शिवराज सिंह चौहान अभी बीच में आए थे कि सभी को पट्टा देंगे, ना किसी को आज तक ना पट्टा मिला ना कुछ नहीं मिला।
हाँ। हम्म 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 हम्म
ये सबसे बड़ा मुद्दा ये है।
हम्म
और ये अभी बोले नर्मदा कॉरिडोर, अच्छी बात है, माँ नर्मदा जी के लिए कर रहे हैं, अच्छी बात है, मगर कुछ जनतों के लिए भी करें।
हम्म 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 हम्म
और आप आप जंगल में चले जाइए, आज भी जो लकड़ी बेचते हुए अभी काट रहे हैं अपनी लाइफ, ना उनके पास आज तक लाइट पहुंच पाई, ना पानी की सुविधा पहुंच पाई, बहुत समस्याओं का सामना करना।
हम्म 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 सर, ये जो विकास नहीं हुआ है, लाइट बिजली पानी नहीं पहुंच पाई है, उन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे, चुनाव लड़ेंगे और भरोसा जता रहे हैं कि एक बार फिर से जीत जाएंगे, हैट्रिक बना लेंगे। कैसे रोकेंगे?
पूरे नगर परिषद amarkantak क्षेत्र में आप पूरे नगर परिषद, पूरे पूरे पूरे, पूरे ग्रामीण क्षेत्र में भी चले जाइए आप, ऐसा कोई ऐसा कोई गांव बता दीजिए जहां पर बिजली की व्यवस्था ना हो, आवास की योजनाएं उनको लाभ, सरकार की इतनी सारी योजनाओं का लाभ प्रत्येक व्यक्ति, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है पूरे भारत देश में, पूरे पुष्पराजगढ़ विधानसभा क्षेत्र की बात करेंगे तो एक व्यक्ति का नाम बता दीजिए जो भारत, भारतीय जनता पार्टी की योजना का लाभ नहीं लिया।
ग्रामीण क्षेत्रों की बात कर रहे हैं, जंगल, हाँ। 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 हम्म हम्म
सिंगल एक, एक ही योजना मैं बताऊंगा तो एक एक व्यक्ति कोरोना में जूझ रहा था तो वैक्सीन फ्री में वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने लगवाई।
तो मतलब हम्म नहीं, वैक्सीन तो चलिए ठीक है, हो गया, तो अधिकार है और सरकार कर्तव्य है। जो कह रहे हैं कि विकास नहीं हुआ है, क्षेत्र में मुद्दे बहुत सारे हैं, उनको लेके एक बार फिर जाएंगे और जीत जाएंगे चुनाव।
बहुत सही कह रहे हैं। पुष्पराजगढ़ में 10 साल से विधायक कांग्रेस के हैं, इसलिए विकास नहीं हुआ।
हाँ।
नगर परिषद कांग्रेस की है, इसलिए विकास नहीं हुआ। बहुत सही कह रहे हैं वो, गलत
हाँ
विधायक जी व्यक्तिगत अपना विकास करके गए हैं, खुद का पेट्रोल
तो
गलत कुछ नहीं
टंकी,
चलिए, ये हमारे
कर रहे हैं।
खुद का विकास।
साथ भाजपा कांग्रेस के जनप्रतिनिधि थे, जनता भी थे और जो पुजारी परिवार हैं, पुश्तैनी यहाँ पर कई पीढ़ियों से सेवा करते हुए आ रहे हैं, वो भी हमारे साथ थे, हमारे बीच थे और बड़े खुलकर उन्होंने इस मंच से अपनी बात रखी है। साफ तौर पर जो मुद्दे निकल कर आए हैं, महंगाई, बेरोजगारी जैसी समस्याओं से लोग परेशान हैं। मां नर्मदा के घाटों के विकास का यहाँ पर बड़ा मुद्दा है, गंदगी की समस्या है, नर्मदा परिक्रमा वासियों के लिए बेहतर आवास और उनके रुकने ठहरने की सुविधा की मांग जो है वो भी निकल कर सामने आई है। यानी कि एक बात तय है कि amarkantak में पुष्पराजगढ़ विधानसभा में जो चुनाव होगा वो मुद्दों का चुनाव होगा, काफी टफ इलेक्शन होगा और जो चाहे वो कलाकार हो या फिर अलग-अलग जनप्रतिनिधि हो या फिर जनता हो, अपनी मांगों को लेकर इस बार काफी मुखर है और इन मुद्दों पर मतदान करने जाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट दीपक कुमार के साथ मैं वासु चौरे, पुष्पराजगढ़ से।